सबसे पहला सवाल सुधान शुत्रवेदी बहुत जल्दी से मेरा आप से है क्या राम केवले कलपना मातरे यदि राम कलपना है तो राष्टपिता महात्मा गांधी का राजनेतिक दर्शन राम राजी का चलावा था जवाब चाहिए महात्मा गांधी की समाधी पर लिखा हुआ है राम जूट है क्या दूसरी बात अब भारत से थोड़ा बाहर आईए पिछले ही साल याद है दीपावली में साउथ कोरिया की फर्स लेडी आई थी क्योंकि वो मानते हैं उनके परिवार की डिसेंडेंसी भगवान राम से थाईलेंड का किंग टाइटिल होल्ड करता है किंग रामा दे नाइंथ पूरे यॉरप में हरे रामा हरे कृष्णा मूमेंट चलता है ये कोई भारत ते नहीं चलाया और दुनिया में एक ही देश ऐसा है जिसके नेशनल ब्राटकास्टर पर हर दिन रामायन आती है वो है दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम देश इंडोनेशिया ठीक और आप जाईए बाली जाईए इतनी बड़ी वहाँ पर मूर्तिया नजर आती है राम लक्षमन और उनकी वो और रावन का देश स्री लंका आफीशली गौर्मेंट आफ स्री लंका कहती है लिकित में कि राम थे और राम के ये ये एतिहासिक स्थल है मगर दुर भाग कि राम का देश भारत आज इस बात पे बहस करता है कि ये नहीं अब मैं एक और वैज्ञानिक बात कहता हूँ सारी चीजों के बारे में तो टेक्नॉलजी बदलती रहती है नए नए चीज़े आती रहती है पहले रेडार मैपिंग नहीं थी आर्केलोजिकल एक्सिवेशन नहीं था अंदाजेस किया था था मैपिंग के थुक किया जाता है मैं पूछना चाहता हूँ साइन्स इन टेक्नॉलजी में सबसे बड़ी थियोरी आइंस्टीन ने रिलेटिव्टी की थियोरी दी जिसमें उसने कहा ये दुनिया सिर्फ स्पेस नहीं है टाइम एन स्पेस फोम है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ टाइम का सबसे एक्यूरेट पैरामीटर क्या हो सकता है आप कहेंगे पांच बजे हैं तो पांच तो दिल्लीम बजे ना लंदन में तो कुछ और बज़ा होगा इसलिए ग्रीनिश मीन टाइम है जो सारी दुनिया पे लागू है अगर आपसे पूछू टाइम का एबसूलूट पैरामीटर क्या है जो दुनिया में यहां पर छोड़िये धरती पे मंगल पे बहस्पत पे किसी पॉइंट अफ सोलर सिस्टम पे लागू हो और भगवान राम के रिलेटिव मोश्चन अप प्लैनेट यानि इग्जैक टाइम लिखा है क्या करकराश में गुरू था करकराश में चंद्रमा था पुष्यन अच्छत्र था मकरराश में मंगल था और जब नासा ने प्लैनेटोरियम सॉफ्टवेर में डाला तो डेट तक निकल आई कि साथ हजार कितने सो बीसी से पहले ये हुआ था अब इसके बाद भी अगर इनको कोई सबूत चाहिए तो मन्त में एक बात करना जाता हूँ दुनिया में चार-पाँच बड़े रिलिजन है अगर रिलिजन माने इन दुसम को तो क्रिशनिटी, इसलाम, जीष, हिंडू और बुदिष्ट बताइए कोई और ऐसा धरम है जिसके भगवान के बारे में का जाता हो सबूत लाओ, ये हुए थे कि नहीं हुए थे या इनसे पूछो और भगवान राम की पहले की भी बंशावली अवेले बूल है और बाद की भी, बाकी दुनिया में जितने भी लोग हुए बाद की कुछ की अवेले बूल है, कुछ की तो पहले और बाद की भी ने अवेले बूल है पहले किसी ने अवेले बूल है मर राजा इच्वाक उसे लेकर उसके बाद उनके पुत्र इतने साल राज किया कि कलेंडर 2000 साल पहले शुरू होता है या किसी का 1400 साल पहले शुरू होता है कैसे माले 1000 साल पहले का था समस्या ये है और कुछ नहीं है देखिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब एकदम सबूत की और टेकनिकल बात होती है तो ये जैसे उन्होंने कोट केस की बात की आपको पता है मुस्लिम पक्ष इसमें कब आया है जब भी कोई जमीन का विवाद होता है तो उसके एक लिमिट होती है बारा साल अगर बारा साल तक आप नहीं कोई कोई कोट में मुगदमा दायर करते हैं तो वो आउटडेटेड मालिया एता है 1999 दिसमबर में मूर्तियां परकट हुई और जब पूजा शुरू हुई ये जानते है केस कब आया दिसमबर 1961 जब 11 दिन रह गए थे वो 12 साल की मियाद खतम होने में इसका मतलब कि पहले 11 साल तक कोई समस्या नहीं थी 12 साल तक अचानक वो 61 में पैदा हो गई इससे साफ समझ में आता है कि जाता हूँ और दूसरा में के अथार बताने चाहता हूँ जब मुगदमा कोड में चला है ना तो कोड ने ये पर्मीशन किया था कि दोनों पक्ष अपने अपने तरफ के इतिहास कारों को ला सकते है जो बावरी मज़िद एक्शन कमेटिया सुन्नी वकबोड की तरफ से इतिहास कार गए सब वही जे नियू ब्रांट थे आरे शर्म पूछा गया दूसरा प्रशनी ये था कि सारे डॉकुमेंट दो ही भाशाओं में लिखें संस्कृत और फार्सी दोनों ने बाखाता लिख के दिया ना वो संस्कृत जानते ना फार्सी जानते हैं यानि ना खुदाई जानते हैं और उसके बावजू सारी खुदाई जानत देवें सुरूप अगरवाल, ग्रोवर साहब, एस पी गुपता, ये लोग आर्केलोजिस्ट भी थे, तो हमारी तरफ से अकाट टिप्रमान, लिंग्विस्टिक भी रखे गए, यान लिट्रेरी अविडेंस, और आर्केलोजिकल अविडेंस, जब इसे कहा गया, पहले इनों का मंदिर नहीं है, मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, अगर बहस यहीं से शुरू ही होती, जमीनी विवाद से तो कोई बात, जब ये मामला उठा था, आज की पीड़ी को तो याद नहीं होगा, नवासी नब्बे में जानते हैं, यहाँ थोड़ी शुरू होता भगवान लिया कि धार्मिक मामले में रती बर भी अस्तक चेप नहीं करेंगे, चूंकि धार्मिक मामले का पूरा सम्मान करती है, सरकारी आस्था से चलेगा, तो अगर 180 रुपिया मुआफ़ा जो शाह बानों को तैय हुआ था, वो देने का निर्ने कोट ने किया है, तो उसे पलट प्रक्रिया आती है, और एक बाद जो विजय सिंगर सिवार जी ने कि सबसे पुराना जो इंस्टेंग जानते क्या है, 1858 में अयोध्या की कोतवाली में मुगदमा दर्ज है, कि कई सो निहंग आये, गूरु गोविन सिंग जी का नाम लेते हुए, उन्होंने कबजा कर लिय और शारो तरफ उस दीवालों पर राम राम लिख दिया है, यह सीतला प्रसाद दूबे थानेदार ने अपनी तहरीर में लिखा, अंग्लेजों को जमने लिखा, क्या लिखा है, कहां कब जाका लिया है, मस्जित जनमिस्थान, अब भाया किसका जनमिस्थान था मस्जित, निकल रहे थे, यह आर्केलोजिकल सर्वे की रिकोर्ट में है, और यह बताने वाला केके मुहमद है, वो किसने लाग रख रखे दे, इंद्रा गांधी रखी थी क्या, बताईए ना, अम में फिर्वा पुस्ता हूँ, सुने एक सवाला, अच्छा सवाली जिरो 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 उसके बाद बाबू जगजीवन राम, उसके बाद कासी राम, और उसके बाद छेतरी नेतों में राम विलास पासवान, और उसी तरह जिनका नाम है राम राज, अरे राम को जितना हाथ तो साथ दरीतों में किया, उतना तो मैं मैं दरी से कहता हूँ, उची जातियों में न